जय हिंद एवं जोहार दोस्तों, मैं राकेश रंजन आप सभी का Study4Goals के YouTube चैनल में स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सभी जानते हैं, JSSC CGL की परीक्षा को ध्यान में रखते हुए हम लोग प्रैक्टिस सेट लेके आते हैं। तो आज मैथ्स का प्रैक्टिस सेट नंबर थ्री है। तो सभी बच्चे जल्दी से YouTube के माध्यम से हमारे साथ जुड़ जाएं और इस मुहिम का लाभ ले सकें। ले JSSC CGL 2023 है ना, 24 में जिसका एग्जाम होना है, जनवरी माह के अंतिम सप्ताह और फरवरी माह के प्रथम सप्ताह में सुनिश्चित किया गया। आपको पता है, कमर कस लिए होंगे। और तो आज मैथ्स पढ़ाएंगे हम, हम हमेशा मैथ्स ही पढ़ाते हैं, ठीक है। तो 60 में से 60 लाने की तैयारी बाय राकेश रंजन। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एक की ओर। क्वेश्चन नंबर एक आपके स्क्रीन के सामने है। अब ध्यान से देखिए सवाल को और जवाब दीजिए। क्वेश्चन नंबर एक एकदम आसान सवाल है। क्वेश्चन नंबर एक, यदि किसी धनात्मक पूर्णांक n को सात से भाग देने पर शेषफल दो आता है तो निम्नलिखित में से किसी संख्या को सात से भाग देने पर शेषफल जीरो आएगा। किस वहां पे होगा? हाँ, किस संख्या? अब जरा बताइए, option number A, B, C या फिर डी, क्या होगा इस सवाल का सही जवाब? हम एकदम साइड हो गए। अब अच्छे से सवाल देखिए और जवाब दीजिए। एकदम आसान सवाल है और एग्जाम में पूछा गया सवाल है, इसीलिए यहाँ पे हम लाए हैं। और जितना सवाल करवाएंगे सारा पूछा गया सवाल ही होगा। देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, वीडियो को पॉज करिए और जवाब दीजिए। अब जरा ध्यान से देखिए, किसी धनात्मक पूर्णांक n को सात से भाग देने पर शेषफल दो आता है। अब बताइए n का वैल्यू क्या होगा? सात से जब भाग देते हैं तो शेषफल कितना आता है? दो। तो n का मान कितना हो जाएगा? तो आप बोलेंगे सर सात प्लस दो बोले तो नौ हो जाएगा। कितना हो जाएगा? नौ। वैसे जरा सोचिए, नौ को जब हम सात से भाग देंगे तो शेषफल कितना? दो ही तो आएगा। क्लियर है कि नहीं? तो n का मान कितना हो जाएगा? सात प्लस दो बोले तो नौ। अब जरा ध्यान में दे, से देखिए, n का मान हो गया नौ, तो n प्लस पांच तो नौ, सॉरी n माइनस पांच तो नौ माइनस पांच कितना हो जाएगा? चार, है कि नहीं? तो चार को सात से भाग देंगे तो कुछ मामला और गंभीर हो जा रहा है। अब जरा देखिए ऑप्शन नंबर बी की ओर बढ़ते हैं। n प्लस पांच, n का मान कितना है? नौ, नौ में से पांच जोड़ेंगे कितना हो जाएगा? चौदह। जी हाँ, चौदह आ गया। चौदह को जब सात से भाग देंगे तो सात दूनी चौदह पूर्णतः विभाजित हो जाएगा, शेषफल कितना बचेगा? जीरो। यानी ऑप्शन नंबर बी सवाल का सही जवाब होगा, n प्लस पांच। क्लियर है ना? आप बोलेंगे जी सर बिल्कुल क्लियर है, एकदम आसान सवाल था क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, लेकिन सवाल ये पूछा गया था तभी हम लाए हैं। ठीक है, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो की ओर।
क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो, इस सवाल का जवाब चाहिए अब। क्वेश्चन नंबर दो, कुछ जरूरी काम से हम घर चले गए थे इसलिए क्लास नहीं ले पा रहे थे। अब से डेली क्लास होगी एकदम टाइम से, टेंशन नहीं लेना है। कुछ इमरजेंसी हो गया था इसीलिए घर गए थे। क्वेश्चन नंबर दो, सत्ताईस संख्याओं का औसत शून्य है, इनमें से अधिक से अधिक कितनी संख्याएं शून्य से अधिक हो सकती है? तो क्वेश्चन नंबर दो का जवाब देंगे ऑप्शन नंबर ए, बी, सी या डी। सवाल देखिए और आंसर लगाइए, सवाल देखिए और आंसर लगाइए। इतना आसान सवाल है, लेकिन सवाल पूछा गया है, लेकिन सवाल पूछा गया ट्रिकी सवाल है। अब जरा ध्यान से देखिए, एक बात हमेशा याद रखिएगा, जब तक सरकारी नौकरी का एग्जाम आप देंगे तब तक एक बात याद रखिएगा, क्या सत्ताईस संख्याओं का औसत कितना शून्य है ना, है कि नहीं? आप बोलेंगे जी सर बिल्कुल। अब जरा बताइए औसत बराबर क्या होता है? सभी परिणामों का योग बटे परिणामों की संख्या। औसत बराबर क्या होता है? सभी परिणामों का योग बटे परिणामों की संख्या। अब जरा ध्यान से देखिएगा, ऊपर में क्या हो जाएगा? सभी परिणामों का योग, तो इसका योग कितना होना चाहिए? जीरो होना चाहिए, तभी तो औसत शून्य होगा। अरे हाँ या ना? आप बोलेंगे जी सर बिल्कुल। अपॉन नीचे क्या हो जाएगा? परिणामों की संख्या, परिणामों की संख्या कितना है? सत्ताईस। अब जरा ध्यान से देखिएगा, सवाल में कह रहा है अधिक से अधिक कितनी संख्याएं, कितनी संख्याएं शून्य से अधिक हो सकती है। अब जरा बताइए, छब्बीस संख्या जो है ना, छब्बीस संख्या जीरो से बड़ा होगा, छब्बीस संख्या जीरो से बड़ा होगा और एक संख्या माइनस करेंगे उसका मान क्या होगा? छब्बीसों संख्याओं के योग के बराबर होगा। जब घटाएंगे तब कितना आएगा? जीरो। नीचे कितना? सत्ताईस ही आएगा ना। तो कुल मिला के इसमें क्या होगा? इसका छब्बीस आंसर होगा, option number C. Option number C छब्बीस होगा। नहीं तो एक बात हमेशा याद रखना, सत्ताईस बोला है ना, गोली मारो, गोली मारो, इसका काम है ही नहीं। सत्ताईस बोला है ना, सत्ताईस में से घटाओ कितना आएगा? छब्बीस आंसर होता, ऑप्शन नंबर सी। मान लो यदि पचास रहता तब क्या करते सर? यदि इस प्रकार से रहता, पचास संख्याओं का औसत शून्य है, इनमें से अधिक से अधिक कितनी संख्याएं शून्य से अधिक हो सकती? अधिक कितना रहता है? पचास, तो पचास में से एक कम करते कितना होता है? उनचास आंसर होता है। क्लियर है ना? जितना रहेगा उसमें से एक कम कर देंगे वही हो जाएगा इसका आंसर। क्लियर? बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की ओर।
अब क्वेश्चन नंबर तीन का जवाब दीजिए, अच्छे से सवाल को पढ़िए फिर जवाब दीजिए। अब क्वेश्चन नंबर तीन, दो लंबवृत्तीय बेलन ये तथा बी के आयतनों का अनुपात x अनुपात y है और उनकी ऊंचाई का अनुपात ये अनुपात b है, उनकी त्रिज्याओं का अनुपात क्या होगा? ये बी, सी या फिर डी, क्या होगा? क्वेश्चन नंबर तीन का जवाब चाहिए और सभी बच्चों का जवाब चाहिए क्वेश्चन नंबर तीन का। और कल से क्लास डेली होगी, गारंटी इस बात की है। कुछ जरूरी काम से गांव चले गए थे, बहुत जरूरी काम था, इसीलिए अब डेली क्लास होगी, इमरजेंसी था कुछ, ठीक है। तो इस सवाल का जवाब देंगे। अब जरा बताइएगा बेलन का आयतन क्या होता है? बेलन का आयतन क्या होता है? पाई आर स्क्वायर एच होता है। बेलन का आयतन क्या होता है? पाई आर स्क्वायर एच होता है। तो इनके आयतनों का अनुपात कितना है? एक्स अनुपात वाई, लिख लिए एक्स अनुपात वाई यानी एक्स बटा वाई बराबर क्या हो जाएगा इधर बेलन का अनुपात pi r square h upon pi r square h. ऊपर वाला कैपिटल आर कैपिटल एच, नीचे वाला small r small h. Pi से पाई कट गया, ठीक है। अब सवाल में भी में भी बोला है उनकी ऊंचाई का अनुपात कितना दिया, दिया गया है, ये अनुपात बी, तो लिख लो ऊंचाई की जगह में क्या लिख लो, ये बटा बी, ठीक है, लिख ले ये बटा बी। अब जरा ध्यान से देखिएगा, इधर क्या हो जाएगा, बी एक्स अपॉन ये वाई, और इस साइड क्या हो जाएगा, capital R upon small r का स्क्वायर, स्क्वायर हो जाएगा ना, जब इस साइड ले जाएंगे तो रूट अंडर हो जाएगा, तो capital R upon small r मतलब उनकी त्रिज्याओं के अनुपात बराबर क्या हो जाएगा, root under B x upon ये वाई। किस ऑप्शन में है? Option number A. B x बोले तो या फिर एक्स बी, बात एक ही है, root under x B upon Y A, option number A सवाल का सही जवाब। कुल मिला के समझ में आ रहा है कि नहीं? बिल्कुल समझ में आएगा, अपना एफर्ट हम कुछ भी नहीं लगाए, जो सवाल में बोला बस उतना हम किए। सवाल में क्या बोल रहा है, उसके आयतनों का अनुपात एक्स अनुपात वाई है, तो बेलन का आयतन क्या होता है? आप बोलेंगे सर पाई आर स्क्वायर एच होता है, बिल्कुल सही, पाई आर स्क्वायर एच होता है। तो आयतन का अनुपात कितना दिया गया है, एक्स अनुपात वाई, पाई से पाई कट गया, त्रिज्या कैपिटल आर और कैपिटल एच था ऊंचाई बड़े वाले का, और नीचे वाले का स्मॉल are और स्मॉल एच लिए थे, और उनकी ऊंचाई का अनुपात कितना दिया गया है, ए अनुपात बी, ऊंचाई की जगह में लिख लिए ए बटा बी, क्लियर है ना। तो capital R upon small r का होल स्क्वायर, ये बटा बी इधर था, सेपरेट उस साइड कर दिए, बी एक्स अपॉन ये वाई, स्क्वायर था ना, स्क्वायर हटाए उस साइड रूट शिफ्ट कर दिए, तो क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये root under X B upon Y A. Clear है ना, समझ में आया? अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चार की ओर। क्वेश्चन नंबर चार, अब क्वेश्चन नंबर चार का जवाब दीजिए जल्दी से। एक बेलन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल तीन सौ बावन सेंटीमीटर स्क्वायर है, यदि इसकी ऊंचाई सात सेंटीमीटर है तो इसका आयतन ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन नंबर चार, तो क्वेश्चन नंबर चार का जवाब देंगे सभी बच्चे कमेंट में, क्वेश्चन नंबर चार का। और जब भी आप वीडियो देखेंगे, अभी देखिएगा या फिर सुबह देखेंगे, जब भी देखेंगे तो पॉज कर करके आप जवाब देंगे सारा, ठीक है। और एक बात, जो सवाल समझ में आ रहा है पहले से आपको पता नहीं था, कहीं पे साइड में कॉपी में लिख लेंगे, ठीक है ना। और जीएस क्लास में क्या होता है, आदमी सुन रहा है, देख रहा है टीवी, ऐसा नहीं है। मैथ्स क्लास में क्या पेन पेपर लेके बैठना है, ठीक है। जो भी पॉइंट आपको नहीं पता है, सीख रहे हैं, उसको कॉपी पेन में नोट करते जाएंगे, ठीक है ना। तो क्वेश्चन नंबर चार, तो क्वेश्चन नंबर चार देखिए, एक बेलन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना है, तीन सौ बावन सेंटीमीटर स्क्वायर है। तो बेलन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, आप बोलेंगे टू पाई आर एच होता है, और इसका मान कितना दिया गया है, तीन सौ बावन। ऊंचाई कितना है, सेवन सेंटीमीटर, दो गुना पाई का मान बाईस बटा सात होगा, आर ऐसे ही लिखेंगे, ऊंचाई कितना सात बराबर तीन सौ बावन। अब जरा ध्यान से देखिएगा, सात से सात कट जाएगा ना, बाईस से काटेंगे, बाईस से कहां बाईस, पैंतीस में से बाईस जाएगा कितना बचेगा तेरह और दो, एक सौ बत्तीस हो जाएगा ना, बाईस छह बत्तीस से सोलह हो गया, दो अठी सोलह, तो त्रिज्या कितनी हो जाएगी, आर का मान आ गया आठ, ऊंचाई कितना है सात, ऊंचाई कितना है सात। अब जरा देखिएगा इसमें क्या पूछ रहा है, बेलन का आयतन पूछ रहा है। बेलन का आयतन क्या होता है, आप बोलेंगे पाई आर स्क्वायर एच होता है। क्या होता है, pi r square h. Pi r square, r square बोले तो त्रिज्या का स्क्वायर, आठ का स्क्वायर कितना हो जाएगा, अठी अठी चौसठ गुना ऊंचाई, ऊंचाई कितना है सात।
सात से सात कट जाएगा, है कि नहीं? सात से सात कट जाएगा। चौसठ को जब करेंगे हम बाईस से गुना, चौसठ को जब करेंगे बाईस से गुना तो कितना हो जाएगा? चौदह सौ आठ। Option number A, option number A. चौसठ गुना बाईस करेंगे तो चौसठ दूनी एक सौ अट्ठाईस, चौसठ दूनी एक सौ अट्ठाईस, आठ, आठ दो दस के शून्य बाकी में एक, बारह एक तेरह, एक कितना चौदह, तो चौदह सौ आठ ऑप्शन नंबर ये होगा सवाल का सही जवाब। कुछ भी नहीं किए, त्रिज्या कितना है आठ, ऊंचाई है सात, बस एक केवल फॉर्मूला का यूज किए, बेलन का आयतन पाई आर स्क्वायर एच, पाई त्रिज्या का स्क्वायर चौसठ, ऊंचाई सात। क्लियर है ना? लेकिन लेकिन एक बात और, जितना भी सवाल करवा रहे हैं सारा सवाल पूछा गया है, सारा सवाल पूछा गया है। अब आपको लगेगा कि कब पूछा गया सर? जेएसएससी का एग्जाम 2015 में होता सीजीएल वाला, उसमें नहीं तो फिर लेटेस्ट पैटर्न से जो भी एग्जाम हो रहा है एसएससी वालों का, SSC CGL tier one, tier two, CHSL, SSC CPO, उसी टाइप का। दूसरी बात क्या है, जेएसएससी क्या करती है, अक्सर एसएससी के पैटर्न को फॉलो करती है, ठीक है ना? तो वहीं से सारा सवाल है। अभी सारा सवाल लेटेस्ट पैटर्न में जेएसएससी जहां से पूछ रही है, एसएससी जहां से पूछ रही है, उसी टाइप का सारा सवाल वो करवा रहे हैं। क्लियर है? बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पांच की ओर। अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लो जिसको लेना है। क्वेश्चन नंबर पांच एकदम आसान सवाल है, यदि आपको पता है तो आसान है, पता नहीं है तो बहुत टफ है। तो क्वेश्चन नंबर पांच का जवाब देंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव का जवाब देंगे सभी बच्चे। क्वेश्चन नंबर पांच देखिए, जो बच्चा साइंस स्ट्रीम लेके क्लास इलेवन ट्वेल्थ पढ़ा होगा उसको पता होगा। अब जरा देखिएगा, थ्री थ्री है ना, वन माइनस साइन स्क्वायर क्या होता है, वन माइनस साइन स्क्वायर क्या होता है, कॉस टू एक्स होता है। क्या होता है, कॉस टू एक्स। और नीचे cos square x minus sine square x क्या होता है, कॉस टू एक्स होता है। जब देखो तो सेम सेम है ना, तो कट जाएगा ना, केवल क्या बच जाएगा तीन, ऑप्शन नंबर बी। कितना आसान है, ऑप्शन नंबर बी तीन होगा सवाल का सही जवाब। ये कैसे पता होगा, जब आप हमारे साथ डेली जुड़ेंगे तो, पहली बात। दूसरी बात, फॉर्मूला भी लिख दे रहे हैं। देखिए कोस टू एक्स है ना, कोस टू एक्स बराबर क्या होता है, cos square x minus sine square x.
और cos two x is equal to क्या होता है? One minus two sine square x. और क्या होता है? Cos two x is equal to cos के फॉर्मेट में two cos square x minus one. Cos two x का फॉर्मूला टेन के फॉर्मेट में क्या होगा जरा देखो तो, one minus tan square x upon one plus tan square x. लिख लीजिए इसको। तो one minus sine square x था ना, one, sorry one minus two sine square x होना चाहिए फिर यहाँ पे, one minus two sine square x होगा फिर यहाँ पे, है ना, टू छूट गया है, इसको कर लेना है क्योंकि one minus sine square x होता है कोस स्क्वायर एक्स। देखो गड़बड़ हो जाएगा वैसे, one minus sine square x क्या होगा, कोस स्क्वायर एक्स होगा। तो यहाँ पे छूट गया था, one minus two sine square x है, इसको वो कर लेना है। One minus two sine square x है तो क्या हो जाएगा cos two x, one minus two sine square x क्या हो जाएगा कोस टू एक्स, ऊपर भी कोस टू एक्स नीचे भी कोस टू एक्स कट जाएगा, तो सिर्फ तीन, option number B, option number B. और एक्स्ट्रा जो चीज लिखवा है उसको नोट कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर छह, क्वेश्चन नंबर छह हाइट एंड डिस्टेंस का सवाल है। क्वेश्चन नंबर छह, 120 मीटर ऊंची लाइट हाउस के शीर्ष से इसके आधार के विपरीत दिशाओं में दो जहाजों का अवनमन कोण 30 डिग्री और 60 डिग्री है, जहाजों के बीच की दूरी ज्ञात करें। तो क्वेश्चन नंबर 6 का जवाब चाहिए, ऑप्शन नंबर ए, बी, सी या डी। क्या होगा क्वेश्चन नंबर 6 का जवाब? वीडियो पॉज करिए और जवाब दीजिए। अब जरा देखिए, 120 मीटर ऊंची लाइट है, कितना? 120 मीटर ऊंची लाइट है, और इस लाइट जो है ना, उस लाइट के शिखर से यानी शीर्ष से दो जहाजों को देखा जा रहा है, और जहाजों का जो अवनमन कोण है कितने डिग्री का? एक 30 डिग्री का है, दूसरा कितना है 60 डिग्री। अब आपसे पूछ रहा है सवाल में, दोनों जहाजों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए, दोनों जहाजों के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। एक जहाज मान लीजिए ये है, दूसरा जहाज बी है। अवनमन कोण किसे कहते हैं? ऊपर से जब नीचे देखते हैं तो अवनमन कोण, एंगल ऑफ डिप्रेशन। उन्नयन कोण किसे कहते हैं? नीचे से जब ऊपर देखते हैं उसे क्या कहते हैं? उन्नयन कोण, एंगल ऑफ एलिवेशन। <clears throat> ठीक है, ये कोण 30 डिग्री है तो ये वाला कोण कितना हो जाएगा? 30 डिग्री। क्यों? एकांतर अंतः कोण सदैव बराबर होते हैं। ये वाला कोण कितना हो जाएगा? जेड शेप में बन रहा है ना, ये हो जाएगा 60 डिग्री।
और इसकी ऊंचाई कितना दिया गया है? 120 मीटर। इसकी ऊंचाई कितना है? 120 मीटर। अब जरा देखिएगा, 30 डिग्री है, ऊंचाई 120 मीटर है। सवाल में कह रहा है ये से लेकर बी तक की दूरी पूछ रहा है। ये एक जहाज यहां पे है और दूसरा जहाज बी वहां पे है, तो दोनों के बीच की दूरी पूछ रहा है ना, ठीक है। तो टेन तीस डिग्री, टेन तीस डिग्री का मान कितना होता है? एक बट्टा रूट तीन। कितना होता है? एक बट्टा रूट तीन। और टेन थीटा बराबर क्या होता है? पी बट्टा बी, ठीक है। तो जब 120 डिग्री, 120 मीटर ये है तो कितना हो जाएगा? 120 रूट थ्री। कैसे हो जाएगा? देखो इधर आओ, इधर आओ, कैसे हो बता रहे हैं। टेन थीटा बराबर क्या होता है? आप बोलेंगे सर पी बटा बी होता है, लंब बटा आधार होता है। बिल्कुल सही, लंब बटा आधार ही होगा, ठीक है ना, ठीक। अब जरा देखिए, लंब कितना है? 120, आधार कितना दिया वो नहीं पता, बी लिख ले, बराबर टेन थीटा, एंगल कितना बन रहा है? 30 डिग्री, टेन तीस डिग्री का मान कितना हो जाएगा? एक बटा रूट तीन। अब जरा बताइएगा यहां से बी का मान कितना हो जाएगा, जरा बताइए तो। 120 गुना रूट तीन, तो 120 रूट थ्री नहीं होगा क्या? ये सब इतना तामझाम करने का झंझट नहीं है, डायरेक्ट 120 रूट तीन लिखेंगे। कितना लिखेंगे? 120 रूट तीन। क्लियर? इसी तरीके से यहां पे देखिए एंगल कितना बन रहा है? 60 डिग्री, लंब है 120, तो इसका आधार कितना हो जाएगा? 120 बटा रूट थ्री, बोले तो 40 रूट तीन। कितना हो जाएगा? 40 रूट तीन। ये कैसे हुआ सर, ये भी जरा बताइए तो। देखिए कहां से हुआ, रफ कर रहे हैं ये। अब जरा बताइए टेन थीटा बराबर क्या होता है? पी बटा बी। क्या होता है? पी बटा बी। तो पी कितना है? 120 मीटर बटा बी नहीं पता, लिख ले बी बराबर एंगल कितना है? 60 डिग्री, तो टेन साठ डिग्री, डिग्री का मान कितना हो जाएगा? रूट थ्री, लिख लो रूट थ्री। अब काट लो, चालीस रूट थ्री आ जाएगा ना बी का मान, इसलिए डायरेक्ट कर दिए चालीस रूट थ्री। अब जरा बताइए, पूछ रहा है ना ए से लेकर बी तक की दूरी बताइए, 120 रूट तीन प्लस चालीस रूट तीन, रूट तीन कितना हो जाएगा? 160 रूट तीन, ऑप्शन नंबर सी। तो ऑप्शन नंबर सी होगा 120 रूट तीन प्लस चालीस रूट तीन यानी 160 रूट तीन, ऑप्शन नंबर सी। क्लियर है? आप बोलेंगे जी सर, ये सब नहीं लिखना है, ये तो रफ के लिए बताया है, दिमाग में समझाने के लिए बताया है ना। तो मेन यहां से काम करना था आपको।
समझ में आया कितना आसानी से बन गया। इसमें कुल मिला के क्या है ना, हाइट एंड डिस्टेंस में अब जैसे फिगर बना लिए, पहला काम क्या है, आप सवाल समझ गए, फिगर ड्रॉ करिए। आप फिगर ड्रॉ कर लिए, सवाल कर जाएंगे। फिगर सही से ड्रॉ नहीं कर पाए तो फिर सवाल नहीं कर पाएंगे, है ना। हाइट एंड डिस्टेंस का मेन फंडा है फिगर। सवाल समझ के जहां फिगर बना ली, क्वेश्चन बने। क्वेश्चन नंबर सात, ये सवाल पूछा गया है लेकिन हलवा सवाल है, एकदम आसान सवाल है, एकदम आसान सवाल है, इसमें ज्यादा टाइम नहीं देंगे, ये मात्र दो सेकंड का सवाल है। 108 में से 90 घटेगा तो कितना हो जाएगा, 18, ऑप्शन नंबर बी। हो गया, इतना ही देर का था, कुछ नहीं। अब जरा बताओ, इधर आओ, इधर आओ, हाँ हाँ तुम ही से बोल रहे हैं, इधर आओ। देखो इसमें क्या है, अब जरा बताइएगा। A cube, A cube minus B cube का फॉर्मूला होता है A minus B into A square plus A B plus B square. अब जरा देखिएगा बच्चों, A cube minus B cube upon, दोनों इंटू में है ना, इधर खींच लिए को, तो क्या हो जाएगा, A square plus A B plus B square का मान किसके बराबर हो जाएगा, ए माइनस बी के बराबर। अब जरा देखिए इस फॉर्मेट में है कि नहीं, ए के जगह में क्या 108, तो 108 गुना 108 गुना 108, तो क्या हो जाएगा 108 का पावर तीन माइनस बी के जगह में क्या 90, तो 90 गुना 90 गुना 90, तो 90 का पावर तीन अपॉन 108 गुना 108, तो क्या हो जाएगा 108 का स्क्वायर प्लस 108 गुना 90 प्लस 90 गुना 90, तो क्या हो जाएगा 90 का स्क्वायर। बिल्कुल फॉर्मेट में है क्या? अब बोलेंगे जी सर ये तो बिल्कुल फॉर्मेट में ही है, इस फॉर्मेट में तो क्या हो जाएगा ये माइनस बी, 108 में से 90 घटाएंगे यानी 18, ऑप्शन नंबर बी एकदम सेकेंडों में, दो सेकंड का जवाब है, दो सेकंड का सवाल है, है ना। क्वेश्चन नंबर आठ, क्वेश्चन नंबर आठ का जवाब चाहिए। दो समरूप त्रिभुजों ए बी सी और पी क्यू आर के परिमाप क्रमशः 48.4 और 12.1 सेंटीमीटर है। ए बी सी और पी क्यू आर के क्षेत्रफलों का अनुपात ज्ञात कीजिए। इनके क्षेत्रफलों का अनुपात बताइए, जल्दी से कमेंट में बताइए क्या होगा क्वेश्चन नंबर एट का जवाब। और सवाल अक्सर आता है, अच्छा एक बात बताऊं मैं, जिसको मतलब एग्जाम के लिए जो बच्चा पढ़ता नहीं है, तो जब एग्जाम देने के लिए जाता है तो हमेशा क्या उसको हमेशा वही याद आता है, जो छत है ना, कितना उसमें जाल है, कितना क्या है, खिड़की कितना खराब है, गेट कितना खराब है। जो अच्छे से तैयारी करके जाता है उसको केवल फोकस रहता है उसके पेपर पे, है ना। तो वही वाला बात। देखो अब जरा देखो, समरूप त्रिभुज है ना, एक बात हमेशा याद रखना, समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का अनुपात उनके परिमाप के अनुपात के वर्ग के बराबर होता है। क्या? एक बार फिर से सर, एक बार फिर, ठीक। समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का अनुपात उनके परिमाप के अनुपात के वर्ग के बराबर होता है। क्लियर है? आप बोलेंगे जी सर बिल्कुल क्लियर है। अब जरा देखिए परिमाप का क्या अनुपात है, 48.4 और 12.1, तो 48.4 अपॉन 12.1 है ना, अनुपात कर दिए परिमाप का, फिर वर्ग करना पड़ेगा, काट लो, चार बार में पूरा कट जाएगा, एक सौ इक्कीस चौका चार सौ चौरासी, तो कितना होगा चार नीचे एक, चार का स्क्वायर सोलह, एक का स्क्वायर एक, तो सोलह अनुपात एक, option number C, option number C होगा सवाल का सही जवाब। और थोड़ा थोड़ा ठहरो, कोई जल्दबाजी में एक अनुपात सोलह मत कर लेना, ठीक है ना। सोलह अनुपात एक, ऑप्शन नंबर सी होगा सवाल का सही जवाब। क्लियर है? बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइन, यदि किसी संख्या के पचासी प्रतिशत को पचहत्तर में जोड़ा जाए तो परिणाम स्वरूप वह संख्या स्वयं प्राप्त होती है, वह संख्या ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन नंबर नौ, जितना सवाल करवा रहे हैं सारा सवाल लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित है। JSSC के एग्जाम में देखने के लिए मिला था, उसी टाइप के सवाल को हम लेकर आए हैं, जेएसएससी एसएससी सब कंबाइंड करके, ठीक है ना, ताकि कहीं से सवाल आपका छूटे नहीं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का जवाब चाहिए और सभी बच्चों का जवाब चाहिए, जल्दी जल्दी। यदि किसी संख्या के पचासी परसेंट, किसी संख्या को मन ही मन क्या मानो एक्स, सब लोगों को एक्स से बड़ा प्रेम रहता है इसलिए ले लो एक्स। कोई संख्या क्या है एक्स, यदि किसी संख्या के पचासी परसेंट तो एक्स का पचास पचासी परसेंट, तो एक्स का पचासी परसेंट, पचासी परसेंट को भिन्न के रूप में कैसे लिखेंगे, सत्रह बटा बीस। कैसे लिख रहे हैं जरा देखो, पचासी परसेंट है ना, प्रतिशत हटाने के लिए क्या करेंगे, सौ से भाग देंगे, सत्रह पचे पचासी, बीस पचे सौ, सत्रह बटा बीस। क्लियर है?
अब जरा देखिएगा, यदि किसी संख्या के पचासी परसेंट को पचहत्तर में जोड़ा जाता है, कोई संख्या x है तो इसका पचासी परसेंट क्या हो जाएगा? सत्रह एक्स बटा बीस। तो किसमें जोड़ा जा रहा है? पचहत्तर में, तो क्या आ जाता है? वही संख्या स्वयं, संख्या कितना x, तो पचहत्तर बराबर क्या हो जाएगा? जरा देखिएगा, x सत्रह एक्स बटा बीस इधर प्लस में है, उधर ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा? माइनस, एक्स माइनस सत्रह एक्स बटा बीस करेंगे तो कितना आ जाएगा? तीन एक्स बटा बीस। कितना आ जाएगा? तीन एक्स बटा बीस। तीन बार में काटेंगे कितना हो जाएगा? पच्चीस तीन पचहत्तर, पच्चीस गुना बीस कितना हो जाएगा? पांच सौ। ऑप्शन नंबर ये, एक्स का मान कितना हो जाएगा? पांच सौ। तो ऑप्शन नंबर ये होगा सवाल का सही जवाब। ये सब कुछ भी नहीं कि कैलकुलेशन की है, केवल एक कैलकुलेशन ही है। समझ में आया? तो ऑप्शन नंबर ये पांच सौ होगा सवाल का सही जवाब। क्वेश्चन नंबर दस, श्याम ने एक वस्तु बारह सौ चालीस रुपए में खरीदा और इसे पच्चीस प्रतिशत की हानि पर बेच दिया। इस राशि से उसने एक अन्य वस्तु खरीदकर इसे चालीस प्रतिशत लाभ पर बेचा, उसका कुल लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए। तो क्वेश्चन नंबर दस का जवाब दीजिए, श्याम का सवाल है। तो क्वेश्चन नंबर दस का क्या होगा जवाब? क्वेश्चन नंबर दस का जवाब चाहिए और सभी बच्चों का जवाब चाहिए, और डेली क्लास होगी, अब डेली क्लास होगी, इसमें बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। और बहुत बच्चे कमेंट कर रहे थे कि सर क्लास डेली लीजिए, बिल्कुल क्लास डेली लेंगे, इसमें टेंशन नहीं लेना है। और पिछले वीडियो में क्या हुआ था कि उसमें ब्लैक पेन से लिख दिए थे, तो उसमें कमेंट आ रहा था, तो उस पर अच्छा से ध्यान दिया जाएगा और सही कलर से ही लिखे लिखा जाएगा, तभी आप सही से देख पाएंगे ना। क्वेश्चन नंबर दस, श्याम ने एक वस्तु बारह सौ चालीस रुपए में खरीदा। कितना में खरीद रहा है एक वस्तु को? बारह सौ चालीस में खरीद रहा है। अब जरा ध्यान दीजिएगा, बारह सौ चालीस रुपए में खरीद रहा है तो सीपी अर्थात क्रय मूल्य कितना हो जाएगा? बारह सौ चालीस। अब सवाल में कह रहा है इसे पच्चीस परसेंट की हानि पर बेच रहा है, तो कितना में बेचेगा? बारह सौ चालीस के पचहत्तर परसेंट बेचेगा। पचहत्तर परसेंट को भिन्न के रूप में कितना लिखते हैं? तीन बटा चार। अब सवाल में कह रहा है इस राशि से उसने एक अन्य वस्तु खरीदा और उसे चालीस प्रतिशत के लाभ पर बेचा। चालीस प्रतिशत के लाभ पर बेचा, इसका मतलब एक सौ चालीस परसेंट में बेचेगा, और एक सौ चालीस परसेंट को भिन्न के रूप में कितना लिखेंगे? सात बटा पांच। ठीक है, चार पचे बीस, चार पचे बीस, बीस एक जीरो कट जाएगा, और यहाँ पे चौसठ बटा दो, एक सौ चौबीस बटा दो कितना हो जाएगा? बासठ।
कितना हो जाएगा? बासठ। ठीक है, बासठ, बासठ को गुना करेंगे सात ही इक्कीस, बासठ को जब गुना करेंगे इक्कीस से, बासठ गुना इक्कीस जब करेंगे तो बासठ एक सौ चौबीस, तेरह सौ दो, तो कितना आ जाएगा? तेरह सौ दो। तो तेरह सौ दो क्या हो जाएगा? इसका एसपी हो जाएगा। तेरह सौ दो क्या हो जाएगा? इसका एसपी हो जाएगा। और सीपी कितना है? बारह सौ चालीस। अब जरा ध्यान से देखिए, बारह सौ चालीस है क्रय मूल्य, विक्रय मूल्य है तेरह सौ दो। अब सवाल में क्या पूछ रहा है? लाभ प्रतिशत पूछ रहा है। तो लाभ प्रतिशत बराबर क्या होता है? लाभ गुना हंड्रेड बटा क्रय मूल्य। कितने का लाभ हो रहा है? बारह सौ चालीस में खरीद रहा है और फाइनली बेच रहा है तेरह सौ दो में। कितने का लाभ हो रहा है? लाभ बराबर क्या होता है? विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। तेरह सौ दो में बारह सौ चालीस घटाएंगे तो कितना आ जाएगा? बासठ। तो बासठ गुना सौ बटा क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना है? बारह सौ चालीस है। अब जरा ध्यान से देखिएगा, जीरो से जीरो कट जाएगा, बासठ दूनी एक सौ चौबीस, दो पचे दस, तो पांच प्रतिशत का लाभ option number C, option number C पांच प्रतिशत का लाभ, ऑप्शन नंबर सी पांच प्रतिशत का लाभ होगा सवाल का सही जवाब। अच्छे से दिखाई दे रहा होगा मेरे ख्याल से। स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, और जो सवाल करवा रहे हैं इस सवाल को एक बार और फिर से कर लेना है, क्योंकि इस टाइप का सवाल हमेशा आता है एग्जाम में। और झारखंड सामान्य ज्ञान जेएसएससी के नवीनतम सिलेबस पर आधारित पाँच हजार प्लस मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस का प्रैक्टिस सेट का हम लोग का बुक आ गया है, तो उस बुक को सभी बच्चे परचेज कर लें। और लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित है, जिस टाइप का सवाल भी जेएसएससी पूछ रही है उसी टाइप के सारे सवाल को कलेक्ट करके बुक को तैयार किया गया है। तो उस बुक के बुक को परचेज कर करके और फिर से उसको रिवीजन मार डालिए, पूरा पढ़ लीजिए। और पंचपरगनिया खोरठा वाला बुक भी अवेलेबल है, वॉल्यूम वन खोरठा का, तो उस बुक को परचेज करना चाहते हैं तो ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन वैसे दुकान से भी मिल जाएगा, नहीं तो फिर आप ऑनलाइन फ्लिपकार्ट के माध्यम से भी मंगा सकते हैं, ठीक है। और जो भी क्वेरीज है तो आप Study4Goals का जो क्वेरीज नंबर है उस पर आप बात करके सारा क्वेरीज अपना दूर कर सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, एक निश्चित साधारण ब्याज दर पर छह हजार रुपए की धनराशि चार वर्षों में बहत्तर सौ हो जाती है। यदि ब्याज की दर खुद की 1.5 गुना हो तो, तो उसे, तो उस राशि पर पांच वर्षों का मिश्रधन क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखने में तगड़ा लग रहा है लेकिन है बड़ा आसान, ठीक ठाक सवाल है, पूछा गया सवाल है, तभी यहाँ पे हम रखे हैं। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह, वीडियो को पॉज करिए और जवाब दीजिए। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, जल्दी से क्वेश्चन नंबर ग्यारह का जवाब देंगे सभी बच्चे कमेंट में। अब जरा ध्यान से देखिए बच्चों, इसमें क्या कह रहा है, मूलधन कितना है, छह हजार है, और चार वर्षों में कितना हो जा रहा है, बहत्तर सौ। क्या छह हजार की राशि चार वर्षों में बहत्तर सौ हो जा रही है, तो बहत्तर सौ क्या है, मिश्रधन है। कोई भी धन शुरुआत में मूलधन रहता है, कुछ समय बाद क्या हो जाता है, मिश्रधन बन जाता है। क्यों? मूलधन तो रहेगा ही रहेगा, साथ ही साथ ब्याज भी तो जुड़ जाएगा। बिल्कुल, तो बहत्तर सौ क्या हो जाएगा, मिश्रधन हो जाएगा। छह हजार मूलधन है तो साधारण ब्याज इसमें कितना हो जाएगा, मिश्रधन माइनस मूलधन, बहत्तर सौ माइनस छह हजार बोले तो बारह सौ। साधारण ब्याज है बारह सौ, मूलधन बोले तो कितना है, छह हजार है मूलधन, और समय बोले तो चार वर्ष, समय बोले तो चार वर्ष। अब जरा ध्यान से देखिएगा, अब जरा ध्यान से देखिएगा, पहले क्या निकालेंगे हम लोग, दर। दर बराबर क्या हो जाएगा, साधारण ब्याज गुना सौ बटे मूलधन गुना समय। साधारण ब्याज कितना है, बारह सौ गुना सौ बटे मूलधन है छह हजार गुना समय है चार वर्ष ना, बारह पच्चीस साठ, पांच बार में काट देंगे, पांच चौका बीस पच्चीस कितना हो जाएगा सौ। दर कितना आ गया पांच परसेंट। अब नहीं नहीं, सवाल में अब क्या बोला है, दर में 1.5 गुना कीजिए, यानी दर को करिए अब डेढ़ गुना। पहले कितना था पांच परसेंट, तो पांच परसेंट का डेढ़ गुना कितना हो जाएगा साढ़े सात परसेंट। साढ़े सात परसेंट को कैसे लिखेंगे हम लोग, पंद्रह बटा दो। हाँ या ना, साढ़े सात मतलब पंद्रह बटा दो ही तो होगा। आप बोलेंगे जी सर बिल्कुल। अब दर कितना हो गया पंद्रह बटा दो परसेंट, समय कितना हो गया पांच वर्ष, समय कितना हो गया पांच वर्ष, मूलधन कितना है छह हजार, मूलधन कितना है छह हजार, उसी, उसी धनराशि का बोल रहा है ना, तो मूलधन कितना है उसी राशि पर, तो मूलधन कितना है छह हजार। अब जरा ध्यान से देखिए, साधारण ब्याज बराबर क्या होता है, आप बोलेंगे मूलधन गुना दर गुना समय बटा सौ। तो मूलधन कितना है छह हजार, छह हजार गुना दर कितना है पंद्रह बटा दो गुना समय कितना है? पांच वर्ष, और नीचे क्या होता है? सौ। कर ली, दो जीरो से दो जीरो काट देंगे, दो बार में काटेंगे कितना हो जाएगा? तीस हो जाएगा। अब जरा देखिएगा, पंद्रह पचे पचहत्तर, पचहत्तर गुने जब तीस करेंगे तो कितना हो जाएगा? पचहत्तर गुना तीस, पंद्रह पचे पचहत्तर, पचहत्तर गुना तीस करेंगे तो कितना हो जाएगा? बाईस सौ पचास। हाँ, बाईस सौ पचास, बाईस सौ पचास। तो क्या हो जाएगा? ये साधारण ब्याज हो जाएगा बाईस सौ पचास। लेकिन सवाल में क्या पूछ रहा है? मिश्रधन पूछ रहा है। तो मिश्रधन बराबर क्या होता है? मूलधन प्लस साधारण ब्याज, मूलधन प्लस ब्याज। मूलधन कितना है? छह हजार है, तो छह हजार प्लस ब्याज है बाईस सौ पचास, छह हजार प्लस बाईस सौ पचास बोले तो बिरासी सौ पचास। Option number B, option number B सवाल का सही जवाब होगा बिरासी सौ पचास। क्लियर है ना? मिश्रधन पूछा था तो क्या करेंगे? मूलधन प्लस ब्याज करेंगे। समझ में आया? जो सवाल में बोला उसके अकॉर्डिंग चल रहे हैं, अपना कुछ भी नहीं लगा रहे हैं, ठीक है। और हम बिल्कुल बेसिक मेथड से बताते हैं, बहुत कम ट्रिक का यूज करते हैं, जहां पे ट्रिक का यूज होगा वहीं पे बताएंगे। तो क्या होता है, ट्रिक सीखने के चक्कर में जो मेथड पता है वो भी भूल जाएंगे। तो क्वेश्चन नंबर बारह, नौ हजार का दस परसेंट वार्षिक दर पर दो वर्ष चार माह का चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा, जबकि ब्याज वार्षिक देय है। क्वेश्चन नंबर बारह का जवाब दीजिए। ये अच्छा सवाल है, चक्रवृद्धि ब्याज का सवाल है और अक्सर एग्जाम में पूछता है। नौ हजार मूलधन दिया गया है, दर दस परसेंट है। अब सवाल में पूछ रहा है दो वर्ष चार माह का चक्रवृद्धि ब्याज कितना है। दो वर्ष का रहता तो आसानी से कर लेते, लेकिन इसमें क्या दिया गया है, चार माह एक्स्ट्रा दिया गया। तो जल्दी से करके बताइए। क्वेश्चन नंबर बारह, क्वेश्चन नंबर बारह का जवाब चाहिए और सभी बच्चों का जवाब चाहिए। अब जरा बताइएगा, चक्रवृद्धि ब्याज में चक्रवृद्धि ब्याज निकालने का कोई तो डायरेक्ट फॉर्मूला होता नहीं है। पहले हम लोग क्या निकालेंगे, मिश्रधन निकालेंगे। तो अमाउंट इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, जरा देखिएगा, मूलधन कितना है, नौ हजार है, नौ हजार है, तो ठहरो ठहरो ठहरो, दर कितना है, दस परसेंट, दर कितना है, दस परसेंट, तो दो वर्ष के लिए कितना हो जाएगा, एक सौ दस बट्टा सौ गुना एक सौ दस बट्टा सौ, एक सौ दस बट्टा सौ गुना एक सौ दस बट्टा सौ।
फॉर्मूला होता है ना, amount is equal to P into one plus R upon hundred का पावर एन। इसको और तोड़ ताड़ के लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, hundred plus R upon hundred का पावर एन, ऐसे ना हो जाएगा ना। मिश्रधन बराबर मूलधन into hundred plus R upon hundred का पावर एन। एन क्या है, समय, पता होगा आपको, क्लास पांचवा में पढ़े होंगे, वही चीज कर रहे हैं। तो मूलधन कितना, नौ हजार, दर है दस परसेंट, तो हंड्रेड प्लस आर यानी एक सौ दस बटा सौ गुना एक सौ दस बटा सौ, क्लियर है। अब इसमें क्या, चार माह, तो गड़बड़ हो गया, चार माह है तो चार माह को पहले वर्ष में बदलो, चार माह है ना, एक वर्ष में बारह महीने, तो चार माह को वर्ष में बदलेंगे तो क्या करना पड़ेगा, बारह से भाग देना पड़ेगा। तो चार बटा बारह बोले तो एक बटा तीन वर्ष, कितना हो जाएगा, एक बटा तीन वर्ष। लफड़ा तो ये कर रहा है ना चार माह वाला के लिए, तो चार माह मतलब कितना, एक बटा तीन वर्ष। दर कितना है एक वर्ष के लिए, दस परसेंट, तो चार माह बोले तो एक बटा तीन वर्ष के लिए दर कितना हो जाएगा, दस बटा तीन परसेंट। ये यदि आप कर लिए फिर सवाल बन जाएगा। एक वर्ष के लिए दस परसेंट तो एक बटा तीन वर्ष के लिए कितना हो जाएगा, दस बटा तीन परसेंट, है ना। अब क्या करते हैं, hundred plus R upon hundred ही तो करते हैं, अभी नीचे बता रहे थे। अब देखना, सौ प्लस आर का मान कितना है, दस बटा तीन बटा कितना हो जाएगा, सौ। अब देखिए सॉल्व कर देंगे, सौ गुना तीन तीन सौ प्लस दस तीन सौ दस बटा नीचे क्या हो जाएगा, सौ गुना तीन तीन सौ। बस ये स्टेप आपको पता है तो फिर आप कर लेंगे। तो कितना हो जाएगा यहाँ पे, तीन सौ दस बटा तीन सौ। ये स्टेप समझ में आया सबको क्या, hundred plus R upon hundred है ना, सौ प्लस दस बटा तीन बटा सौ, सौ गुना तीन यानी तीन सौ प्लस दस यानी तीन सौ दस बटे सौ गुना तीन कितना हो जाएगा, तीन सौ। ये स्टेप आपको पता होना चाहिए। अब जरा ध्यान से देखिएगा, जो जो कट रहा है काटिए, एक दो तीन, एक दो तीन काट दिए, ठीक है, और इससे इसको काटे, फिर इससे इसको काटे, फिर इससे इसको काट दिए, तीन तिया नौ, ग्यारह ग्यारह है एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस गुना तीन करेंगे तो तीन सौ तिरसठ, तो तीन सौ तिरसठ गुना इकतीस कर लें, तीन सौ तिरसठ गुना इकतीस कितना हो जाएगा, तीन सौ तिरसठ, तीन तिया नौ, छत्तीस तिया एक सौ आठ, तीन नौ छः पंद्रह के पाँच बकेत में एक, आठ तीन ग्यारह बारह के दो बकेत में एक, दस ग्यारह, पता नहीं कौन नाम ले रहा है इतना रात में। तो कितना हो जाएगा? ग्यारह हजार दो सौ तिरपन। कितना हो जाएगा? ग्यारह हजार दो सौ तिरपन। तो क्या ये आंसर हो जाएगा सर? बिल्कुल भी नहीं। ये क्या आया? मिश्रधन आया। हम लोगों को क्या चाहिए? चक्रवृद्धि ब्याज चाहिए। तो चक्रवृद्धि ब्याज क्या हो जाएगा? मिश्रधन माइनस मूलधन हो जाएगा। मिश्रधन ये है, मूलधन कितना है? आप बोलेंगे मूलधन तो नौ हजार है सर, बिल्कुल नौ हजार को माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा? दो हजार दो सौ तिरपन, यानी बाईस सौ तिरपन। Option number C, option number C होगा सवाल का सही जवाब। समझ में आया? आप बोलेंगे जी सर बिल्कुल समझ में आ गया। यदि आप ये वाला माजरा कर ले रहे हैं तो फिर आप सवाल बना लेंगे। बस यहाँ पे क्या दिक्कत, hundred plus R upon hundred, clear है ना? दर एक वर्ष के लिए दस परसेंट है, तो चार माह बोले तो एक बटा तीन वर्ष यानी दस बटा तीन percent, hundred plus R upon hundred करके कर लेंगे। क्लियर है ना? क्वेश्चन नंबर तेरह, टाइम एंड वर्क का सवाल आ गया। समय तथा कार्य का सवाल आपके स्क्रीन के सामने है, तो जवाब दीजिए क्वेश्चन नंबर तेरह का। ये किसी कार्य को पांच दिनों में, बी इसी कार्य को दस दिनों में तथा सी इसी कार्य को बीस दिनों में खत्म कर सकता है। तीनों मिलकर उस कार्य को करते हैं और उन्हें चौदह सौ रुपए मिलता है। ये का हिस्सा बताइए, ये का हिस्सा बताइए। जरा देखिए, जरा ध्यान से देखिए, अभी तक यदि आपको नहीं पता है तो आज आप सीख लेंगे। जरा ध्यान से देखिए, जब भी पैसा का बंटवारा होगा, जब भी पैसा का बंटवारा होगा तो किस बेसिस पे होगा? कार्य क्षमता के हिसाब से होगा। जो ज्यादा काम करेगा उसको ज्यादा पैसा मिलेगा, जो कम काम करेगा उसको कम पैसा मिलेगा। अरे हाँ या ना? गांव घर साइड भी आप लोग सुनते होंगे, कुछ कोई भी सब आदमी मिलकर जब कोई काम कर रहा है तो जो, जो ज्यादा काम करता है उसको ज्यादा पैसा मिलता है। अरे हाँ या ना? अब जरा देखिएगा, ये बी और क्या है सी। अब जरा देखिए, ये किसी काम को कितना देर में करता है? पांच दिन में। डे का उल्टा पार्ट और पार्ट का उल्टा डे। ये किसी काम को पांच दिन में करता है तो ये एक दिन में कितना काम करेगा? एक बट्टा पांच भाग। बी किसी काम को दस दिनों में करता है तो बी एक दिन में कितना काम करेगा? एक बट्टा दस भाग। सी किसी काम को बीस दिनों में करता है तो सी एक दिन में कितना काम करेगा? एक बट्टा बीस भाग। क्लियर है ना? और जो आदमी एक दिन में जितना काम करेगा वही क्या कर लेगा? उसकी कार्य क्षमता। कार्य क्षमता यानी एफिशिएंसी को एक लाइन में बोलना चाहें तो क्या हो जाएगा? एक दिन में काम करने का औकात, एक दिन में कार्य करने की क्षमता। क्लियर है ना? डे को जब उठा के पटक देंगे तो आ जाएगा कार्य क्षमता। सबको अनुपात में कन्वर्ट कर लो।
पांच, दस और बीस का एलसीएम कितना आ जाएगा? बोलेंगे बीस हो जाएगा। बीस से कर दो समय मल्टीप्लाई। ये बीस कहां से आ रहा है सर? नीचे वाला हरों का लो एलसीएम, पांच, दस और बीस का एलसीएम कितना आ जाएगा? आ जाएगा बीस। बीस से सब में कर दो मल्टीप्लाई, कर दिए जी। अब जरा ध्यान से देखिए, बीस से बीस कट गया, जीरो से जीरो उड़ गया, पांचों का बीस, तो कितना हो जाएगा जरा देखिए, चार अनुपात दो अनुपात एक। अब जरा ध्यान से देखिए, सवाल में क्या कह रहा है, ये का हिस्सा पूछ रहा है ना, तो ये का हिस्सा कितना है, चार बटा टोटल कितना है, चार प्लस दो छह प्लस एक कितना, सात, गुना करेंगे टोटल रुपया, टोटल रुपया कितना है चौदह सौ, सात दूनी चौदह सौ, दो सौ गुना चार कितना हो जाएगा आठ सौ, नहीं ऑप्शन नंबर ये, तो आठ सौ रुपए ऑप्शन नंबर ये होगा सवाल का सही जवाब। इस सवाल में पेन बिल्कुल भी नहीं उठाते और इसका जवाब देते, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ये आठ सौ होगा। एक बात हमेशा याद रखिएगा, जब भी मजदूरी का बंटवारा होगा तो किसके हिसाब से होगा, कार्य क्षमता के हिसाब से होगा। जिसकी कार्य क्षमता ज्यादा वो ज्यादा पैसा उसको मिलेगा, जिसकी कार्य क्षमता कम उसको कम पैसा मिलेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह, एसएससी सीजीएल के एग्जाम में सवाल आया था ये। क्वेश्चन नंबर चौदह, ये और बी किसी कार्य को क्रमशः बीस दिन और तीस दिन में पूरा कर सकते हैं यदि दोनों एक दिन छोड़कर एक दिन कार्य करे तथा ये कार्य को आरंभ करे तो सारा कार्य को समाप्त होने में कितने दिन का समय लगेगा। तो क्वेश्चन नंबर तीन का जवाब, सॉरी क्वेश्चन नंबर चौदह का जवाब देंगे। क्वेश्चन नंबर चौदह का जवाब देंगे, फोर्टीन का, जल्दी से। एकांतर दिन वाला सवाल आता है एग्जाम में, जैसे क्या एक दिन राकेश सर पढ़ाए तो दूसरा दिन राकेश सर नहीं आएंगे, दूसरा दिन फिर रंजीत सर आएंगे, तीसरा दिन फिर राकेश सर आएंगे, चौथा दिन रंजीत सर आएंगे, मतलब अल्टरनेट डे वाला, समझ में आ रहा है ना, अल्टरनेट डे में। अब फिर देखिए, ये किसी काम को कितना दिन में कर रहा है, बीस दिन में, ये किसी काम को कर रहा है बीस दिन में, ये काम को कर रहा है बीस दिन में, और बी काम को कर रहा है कितना दिन में, तीस दिन में। अब जरा ध्यान से देखिएगा, ये और बी, ये काम कर रहा है बीस दिन में, बी कर रहा है तीस दिन में, दोनों का एलसीएम लीजिए, तीस और बीस का एलसीएम कितना हो जाएगा साठ, टोटल वर्क कितना हो जाएगा साठ। ये की कार्य क्षमता कितनी हो जाएगी, साठ भागा बीस बोले तो तीन, बी की कार्य क्षमता कितनी हो जाएगी साठ भागा तीस बोले तो दो। अब जरा ध्यान से देखिए, ये एक दिन में तीन यूनिट काम किया, दूसरा दिन ये काम नहीं करेगा, दूसरा दिन कौन काम करेगा बी, फिर तीसरा दिन कौन काम करेगा ये, चौथा दिन कौन काम करेगा बी, पांचवा दिन ये। समझ में आ रहा है कि नहीं? आप बोलेंगे जी सर बिल्कुल आ रहा है, ठीक है।
नहीं बोलेगा तो मार के बुलवाएंगे। अब देखो, वैसे मजाक किए, सीरियसली मत ले लेना। देखो दो दिन में कितना काम होगा, तीन प्लस दो पांच यूनिट काम। दो दिन में कितना काम होगा जरा बताइए, तीन प्लस दो पांच यूनिट काम होगा दो दिन में। अब जरा ध्यान से देखिए बोर्ड की ओर, दो दिन में कितना काम हुआ, पांच यूनिट काम हुआ। टोटल काम कितना है, साठ। दो दिन में काम हो रहा है पांच, तो पांच को साठ बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, कुछ नहीं करिए सर, बारह से गुना करिए ना सर जल्दी से। बिल्कुल बारह से गुना करेंगे, जब बारह से इधर गुना करें तो बारह से इधर भी तो गुना करना पड़ेगा। आप बोलेंगे जी सर, इधर कितना हो जाएगा, बारह पच्चीस साठ यूनिट, यानी टोटल काम हो जाएगा। और बारह दूनी चौबीस दिन, option number B, option number B चौबीस दिन होगा सवाल का सही जवाब, ऑप्शन नंबर बी। तो जिन जिन बच्चों का है बी, मुस्कुराइए, आपका जवाब बिल्कुल सही है। <coughs> क्वेश्चन नंबर पंद्रह, इस सवाल का जवाब अब दे के दिखाइए, तभी हम समझेंगे कि आप ठीक से पढ़ाई कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, एक ट्रेन नब्बे किलोमीटर प्रति घंटे की गति से एक निश्चित दूरी को तय करने में पचास मिनट का समय लेती है। यदि अपने गति में तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन प्रतिशत की वृद्धि की जाती है तो दूरी के दो पूर्णांक चार बटा पांच गुना को तय करने में कितना समय लगेगा? तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का जवाब दिए। ट्रेन से संबंधित प्रश्न एग्जामिनर का फेवरेट सवाल होता है, और हमेशा याद रखिए स्पीड डिस्टेंस एंड टाइम से सवाल आ तो डायरेक्टली वहां से रहेगा। कई बार क्या करता है बोट एंड स्ट्रीम से सवाल रहता है, नहीं तो ट्रेन से संबंधित सवाल। कोई ऐसा एग्जाम है ही नहीं जहां से सवाल नहीं आता, आएगा, गारंटी है आएगा। अब जरा देखिए, चाल कितना है नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा, समय कितना ले रहा है पचास मिनट। तो दूरी बराबर क्या होता है, आप बोलेंगे चाल गुना समय होता है। क्या होता है, चाल गुना समय। चाल कितना है नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा गुना समय कितना है पचास मिनट। नहीं, चाल है किलोमीटर प्रति घंटा में, तो समय को भी को, को भी बदलो किसमें, घंटा में। तो पचास मिनट है, घंटा में बनाने के लिए क्या करेंगे, साठ से भाग देंगे। अब जरा देखिएगा, तीस तिया नब्बे, तीस दूनी साठ, दो बार में काटने कितना हो जाएगा पच्चीस, पच्चीस तिया पचहत्तर किलोमीटर। दूरी कितना हो गया, आप बोलेंगे सर पचहत्तर किलोमीटर हो गया। अब जरा ध्यान से देखिए, अब सवाल में क्या कह रहा है, दूरी हो गया पचहत्तर किलोमीटर।
और चाल पहले था 90 किलोमीटर प्रति घंटा। अब सवाल में कह रहा है, यदि अपने गति में तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन प्रतिशत की वृद्धि की जाती है, डेंजरस दिख रहा है ना, डेंजर दिख रहा है ना ये, तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन प्रतिशत मतलब एक बटा तीन, कितना? एक बटा तीन। उसकी गति कितनी है? नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा। नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा में जब एक बटा तीन, नब्बे का एक बटा तीन कितना हो जाएगा? तीस। नब्बे का एक बटा तीन कितना हो जाएगा? तीस। तो नब्बे में तीस की वृद्धि हो रहा है, तो अब चाल कितना हो जाएगा? 120 किलोमीटर प्रति घंटा। क्लियर हुआ कि नहीं बताओ? अभी चाल कितना? नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा है। अब चाल में तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट, तैंतीस पूर्णांक एक बटा तीन परसेंट मतलब एक बटा तीन, एक बटा तीन की वृद्धि हो रही है, तो नब्बे का एक बटा तीन कितना हो जाएगा? तीस। तो नब्बे में जब तीस की वृद्धि हो जाएगी तो चाल कितना हो जाएगा? नब्बे प्लस तीस बोले तो एक सौ बीस। तो चाल कितना हो जाएगा? एक सौ बीस किलोमीटर प्रति घंटा। अब जरा ध्यान से देखिए, और सवाल में क्या रहा है? दूरी, और उस दूरी के दो पूर्णांक चार बटा पांच गुना, दूरी पहले कितना था? पचहत्तर किलोमीटर, इसका कितना बोल रहा है? दो पूर्णांक चार बटा पांच गुना करिए, पांच दूनी दस, दस में से चार जोड़े कितना हो जाएगा? चौदह बटा पांच। अब काटिए, पांच बार में काटेंगे, पंद्रह पचे पचहत्तर, पंद्रह गुना चौदह करेंगे, पंद्रह दस डेढ़ सौ और पंद्रह जो साठ, यानी दो सौ दस किलोमीटर। अब दूरी कितना हो जाएगा? दो सौ दस किलोमीटर। अब यार ध्यान से देखिए हजरात, गौर फरमाइएगा, कव्वाली वाला ऐसे बोलता है। अब यार देखिएगा इसमें क्या कह रहा है, समय, समय पूछ रहा है ना, तो समय बराबर क्या हो जाएगा? दूरी बटा चाल। समय बराबर क्या हो जाएगा? दूरी बटा चाल। दूरी कितना है? 210 किलोमीटर बटा चाल कितना है? 120 किलोमीटर प्रति घंटा। अब जरा ध्यान दीजिए, समय किसमें आएगा? घंटा में। घंटा में क्यों आएगा सर? क्योंकि चाल है किलोमीटर प्रति घंटा में, दूरी है किलोमीटर में, तो समय किसमें आएगा? घंटा में। लेकिन थोड़ा ठहरो, घंटा को मिनट में बनाने के लिए क्या करेंगे? 60 से करेंगे गुना। देखिए 60 दूनी 120, दो बार में काटने कितना हो जाएगा? 105। समय कितना हो गया? 105 मिनट। अब जरा ध्यान दीजिए, समय हुआ 105 मिनट। 105 मिनट को बोल सकते हैं क्या? 60 प्लस 45, 60 मिनट में एक घंटा प्लस 45 मिनट। कहाँ है? Option number D, option number D एक घंटा 45 मिनट। क्वेश्चन नंबर 15 का होगा सवाल का सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 15 का ऑप्शन नंबर डी एक घंटा 45 मिनट। क्लियर है?
क्वेश्चन नंबर सोलह, क्वेश्चन नंबर सोलह का जवाब अब दे के दिखाइए जल्दी से, दम है तो करके बताइए। एक से अठहत्तर तक की पहली प्राकृतिक संख्याओं का योग खाली जगह से विभाज्य है। जल्दी से, हम रुक गए, आपके लिए रुके हैं, अब जल्दी से करके बताइए, कमेंट कीजिए क्या होगा क्वेश्चन नंबर सोलह का जवाब। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का जवाब चाहिए। अब जरा ध्यान दीजिए, प्रथम n प्राकृतिक संख्याओं का योग क्या हो जाएगा? N into n plus one by two. लिख दे रहे थोड़ा, प्रथम n प्राकृतिक संख्याओं का योग, ये नॉलेज के पर्पज से लिख रहे हैं आपके लिए। प्राकृतिक संख्याओं का योग क्या हो जाएगा? आप बोलेंगे सर ये हो जाएगा n into n plus one by two. ठीक है, अब जरा ध्यान दीजिए, एक से अठहत्तर तक की पहली प्राकृतिक संख्याओं का योग कितना हो जाएगा? अठहत्तर तक बोला है ना, तो अठहत्तर गुना अठहत्तर प्लस एक कितना हो जाएगा? उनासी बटा दो। N into n plus one बटा दो ही तो होता है, दो बार में काटने कितना हो जाएगा? उनचालीस। अब जरा देखिए तो उनासी से कटेगा और ये उनचालीस से कटेगा। उनचालीस से जो कटता है वो तीन से भी कटेगा, तेरह से भी कटेगा, वो अलग बात है, वो ऑप्शन में है नहीं। ठीक है, तो ऑप्शन में क्या है? उनासी है, इकसठ है, उनतीस है, तीस है। तो ऑप्शन नंबर ए उनासी से कटेगा ये। उनचालीस गुना उनासी आया ना, उनचालीस गुना उनासी आया ना, तो उनचालीस जो है वो एक से भी कटेगा, एक से तो सब कटता है, तीन से भी कटेगा, तेरह से भी कटेगा। तीन तेरह ऑप्शन में है क्या? बिल्कुल नहीं है। उनचालीस भी नहीं है, तो किससे कटेगा? ऑप्शन नंबर ये उनासी से कटेगा। इकसठ, उनतीस और तीस से कट नहीं सकता। तो ऑप्शन नंबर ये होगा सवाल का सही जवाब। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह की ओर। क्वेश्चन नंबर सत्रह अच्छा सवाल है, यदि आपका कंसेप्ट क्लियर होगा तभी आप क्वेश्चन नंबर सत्रह का जवाब दे पाएंगे। देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? दो प्राकृतिक संख्याओं का एलसीएम उनके एचसीएफ द्वारा विभाज्य है, पहला कंसेप्ट, पहला ऑप्शन। दूसरा ऑप्शन, दो संख्याओं का एचसीएफ प्लस एलसीएम बराबर दोनों संख्याओं का गुणनफल। तीसरा ऑप्शन, यदि दो अभाज्य संख्याओं संख्याएं सभाज्य है तो एलसीएम एक होगा। चौथा ऑप्शन, दो संख्याओं का एचसीएफ दोनों संख्याओं का सबसे छोटा भाजक है। बताइए जल्दी से, हम हट गए, साइड हो गए, आपके जवाब का इंतजार है। अब बताइए क्या होगा क्वेश्चन नंबर सत्रह का, जल्दी से। कंसेप्ट क्लियर है तभी आप जवाब दे पाएंगे, नहीं तो आप केवल मुंह देखेंगे।
अब जरा देखिए, <clears throat> सारा ऑप्शन को समझाते हैं। दो प्राकृतिक संख्याओं का एलसीएम उनके एचसीएफ के द्वारा अवश्य विभाजित होती है। ऑप्शन नंबर ये बिल्कुल सही। दो यानी दो संख्याओं का जो एलसीएम है उनके एचसीएफ से अवश्य विभाजित होगी। फिर से सुनो, दो संख्याओं का एलसीएम उनके एचसीएफ से अवश्य विभाजित होगी। क्लियर? आप बोलेंगे जी सर। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाते हैं। ऑप्शन नंबर ए तो आंसर हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। और कंसेप्ट समझिए। और ये तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल नाइंसाफ, बिल्कुल गलत है। क्या होता है, पहली संख्या गुने दूसरी संख्या बराबर क्या होता है, एचसीएफ गुना एलसीएम। ये इंटू बी बराबर क्या होता है, एचसीएफ गुना एलसीएम होता है। पहली संख्या गुने दूसरी संख्या बराबर क्या होता है, एचसीएफ गुना एलसीएम होता है। यहां पे क्या बोला, योग, बिल्कुल गलत, नहीं एकदम गलत, अपराध है, गुनाह है। ऑप्शन नंबर सी, यदि दो अभा यदि दो सहभाज्य संख्या है, यदि दो अभाज्य संख्याएं सहभाज्य है तो एलसीएम एक होगा। नहीं, गलत बात। यदि दो संख्याएं सहभाज्य है तो उनका एचसीएफ वन होगा, उसका एचसीएफ कितना होगा, वन, है ना। क्लियर है? दो संख्याएं सहभाज्य हैं, दो अभाज्य संख्याएं सहभाज्य हैं तो उनका एचसीएफ कितना होगा, वन। कितना होगा, वन। अब देखिए, दो संख्याओं का एचसीएफ दोनों संख्याओं का छोटा भाजक होता है। नहीं चाचा, सवाल में बोला है एचसीएफ का नाम से ही पता चलता है, highest common factor, highest common factor, तो छोटा क्या हो तो बड़ा है ना जी, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, तो गड़बड़। क्लियर है ना? तो ऑप्शन नंबर ए होगा सवाल का सही जवाब। बट ये सवाल पूछा है एसएससी सीपीओ में पूछा सवाल ये, और JSSC CGL में बिल्कुल इस टाइप का सवाल आएगा, नहीं आएगा फिर बताना। ये भी सवाल पूछा गया सवाल है, जेएसएससी के एग्जाम में पूछा है, एसएससी के एग्जाम में पूछा, लेकिन पूछा गया तभी हम करवा रहे हैं, विश्वास रखना। क्वेश्चन नंबर अठारह, यदि शब्द फोटोग्राफ को पीएच के बजाय एफ से लिखा जाए तो अक्षरों की संख्या में प्रतिशत कमी ज्ञात कीजिए। तो क्वेश्चन नंबर अठारह का जवाब चाहिए अब। क्वेश्चन नंबर अठारह का जवाब चाहिए। अब जरा ध्यान से देखिए, फोटोग्राफ है ना, P H O T O G R A P H. अब जरा जोड़िए, कितना लेटर, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, कितना है? आप बोलेंगे ये तो सर दस है, बिल्कुल दस आनंद दस है ये। अब सवाल में कह रहा है पीएच के जगह में क्या, पीएच की जगह में क्या लिखिए अब? एफ लिखिए। पीएच की जगह में क्या लिखिए? एफ। एफ से आप रिप्लेस करिए, रिप्लेस करिए तो क्या हो जाएगा? F O T O G R A P H, sorry P H की जगह में क्या लिखेंगे? एफ लिखेंगे ना। अब कितना हो जाएगा? एक दो तीन चार पांच छह सात आठ। अब जरा ध्यान से देखिए, दस से कितना हो रहा है? आठ। कितने की कमी? दो की कमी। किस पे? दस पे। प्रतिशत मिलाने के लिए क्या करेंगे? सौ पे करेंगे गुना, है ना। जीरो से जीरो कट गया, दस दूनी बीस percent, option number C. Option number C बीस परसेंट होगा सवाल का सही जवाब। झम से आ गया ऑप्शन नंबर सी। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस की ओर। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, एक सौ अस्सी के पंद्रह प्रतिशत में क्या जोड़ा जाना चाहिए ताकि योग तीन सौ साठ के बीस प्रतिशत के बराबर हो? तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस का जवाब दीजिए, एकदम हलवा सवाल है, आलू वाला सवाल है, तो जवाब दीजिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस। एक सौ अस्सी का पंद्रह परसेंट है ना, तो एक सौ अस्सी का मतलब गुना पंद्रह प्रतिशत को हटाने के लिए क्या करेंगे? सौ से देंगे भाग। बीस नवा एक सौ अस्सी, बीस पचे सौ, पांच तिया पंद्रह, नौ तिया सत्ताईस, यानी कितना आ रहा है? सत्ताईस। तीन सौ साठ का बीस परसेंट, बीस परसेंट को भिन्न के रूप में कितना लिखेंगे? एक बट्टा पांच, तो तीन सौ साठ का एक बट्टा पांच कितना हो जाएगा? बोलेंगे बहत्तर हो जाएगा। तीन सौ साठ का एक बट्टा पांच यानी बहत्तर, है ना। इसमें क्या कह रहे हैं, कितना जोड़ा जाना चाहिए? तो बहत्तर में क्या जोड़े हैं, सॉरी सत्ताईस में क्या जोड़े जो बहत्तर आ जाए, तो बहत्तर में जब हम सत्ताईस घटाएंगे तो कितना? पैंतालीस, ऑप्शन नंबर डी। सत्ताईस में से पैंतालीस जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा? बहत्तर। कैसे पता चला? बहत्तर में सत्ताईस घटाए आ गया पैंतालीस, ऑप्शन नंबर डी होगा सवाल का सही जवाब। क्वेश्चन नंबर बीस, इस सवाल का जवाब दीजिए। एक त्रिभुज के कोण आठ एक्स माइनस पंद्रह डिग्री, छह एक्स माइनस ग्यारह डिग्री और चार एक्स माइनस दस डिग्री है तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। आप जिंदगी में एक्स से परेशान होंगे और सवाल में एक्स का मान पूछा है, तो जवाब दीजिए क्वेश्चन नंबर बीस का। तो क्वेश्चन नंबर बीस का जवाब देंगे सभी बच्चे कमेंट में, कमेंट में जवाब देंगे क्वेश्चन नंबर बीस का। अब जरा देखिए, अब जरा देखिए क्वेश्चन नंबर बीस, एक त्रिभुज के, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है? आप बोलेंगे सर एक सौ अस्सी डिग्री होता है, बिल्कुल सही। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री और चतुर्भुज के चारों कोणों का योग तीन सौ साठ डिग्री, इसमें कोई डाउट नहीं, क्लियर। अब जरा देखिए आठ एक्स प्लस छह एक्स कितना हो जाएगा? चौदह एक्स प्लस चार एक्स यानी अठारह एक्स माइनस पंद्रह पंद्रह में दस जोड़ेंगे पच्चीस, पच्चीस में से ग्यारह जोड़ेंगे कितना हो जाएगा छत्तीस, अट्ठारह एक्स माइनस छत्तीस बराबर किसके हो जाएगा एक सौ अस्सी के बराबर। अब जरा ध्यान से देखिएगा, छत्तीस माइनस में है उस जाके प्लस हो जाएगा, एक सौ अस्सी प्लस छत्तीस कितना हो जाएगा दो सौ सोलह बराबर अट्ठारह एक्स। <clears throat> काटिए, अठारह का अठारह, इक्कीस में से अठारह जाएगा बचेगा तीन और छः, छत्तीस, अठारह तो छत्तीस, तो बारह, option number A, option number A बारह होगा सवाल का सही जवाब। बेसिक कंसेप्ट क्या था, त्रिभुज के तीनों कोनों का योग कितना होता है, आप बोलेंगे 180 डिग्री होता है, तो सबका कोनों का योग जोड़ देंगे, कितना आया 180 डिग्री, अठारह एक्स माइनस छत्तीस बराबर एक सौ अस्सी, एक्स का मान बारह, ऑप्शन नंबर ए। जितना सवाल करवा है सारा सवाल किसी न किसी एग्जाम में पूछा गया तभी हम करवा रहे हैं, ठीक है, प्रूफ के साथ। और जो भी बच्चे टेलीग्राम चैनल से जुड़े हुए नहीं हैं तो आप टेलीग्राम चैनल अवश्य ज्वाइन कर लें, वहाँ से हमेशा स्टडी मटेरियल आते रहता है। S four G Study4Goals टेलीग्राम channel पे आप जुड़ जाएंगे और जो भी इन्फॉर्मेशन चाहिए कॉन्टैक्ट नंबर करके आप कलेक्ट कर सकते हैं इन्फॉर्मेशन। खोरठा स्पेशल जो है S4G के लिए, तो इस मतलब दो चैनल से आपको जुड़ना है, खोरठा वाला चैनल से और एक S4G का जो ऑफिशियल चैनल है, दोनों से जुड़ना। Thanks for watching. ठीक है, सभी को धन्यवाद, अच्छे से पढ़ाई करिए। झारखंडी जोहार।